मान लेते हैं कि हमारे पास एक संख्या है पाँच और हमसे पूछा जा रहा है कि हमें इसमें ऐसा क्या जोड़ना चाहिए कि हमें शून्य मिल जाए। और आपको ये शायद पहले से पता हो, लेकिन मैं फिर भी इसके बारे में थोड़ी सी बात करना चाहूँगी। तो चलिए पहले एक संख्या रेखा बना लेते हैं। ये आ गई हमारी संख्या रेखा। इस संख्या रेखा पे यहाँ पर कहीं होगा शून्य और यहाँ पर कहीं पर पाँच है जिस पर कि हम बैठे हुए हैं। तो पाँच से शून्य तक जाने के लिए हमें इस संख्या रेखा पर पाँच स्थान बाईं ओर चलना होगा। और अगर हम पाँच स्थान बाईं ओर जा रहे हैं तो इसका मतलब है कि हम इस संख्या में ऋण पाँच जोड़ रहे हैं। तो अगर मैं यहाँ पर ऋण पाँच जोड़ देती हूँ तो ये हमें सीधा शून्य पे पहुँचा देगा। तो हो सकता है कि आप इस चीज़ को पहले से जानते हों और ये शायद काफ़ी आसानी से समझ में भी आ जाता है, पर इसके लिए काफ़ी भारी सा शब्द है हमारे गणित के शब्दकोश में। हम इसे कहते हैं योज्म प्रतिलोम गुणधर्म, और मैं इसे यहाँ पर लिख देती हूँ। ये छोटी सी ही चीज़ है, बस सुनने में काफ़ी डरावनी सी लगती है। और ये बस इसी विचार की बात करता है कि अगर आपके पास एक संख्या है और आप उस संख्या में उसका योज्म प्रतिलोम जोड़ दें, जिसे बहुत से लोग उस संख्या का ऋणात्मक भी कहते हैं, तो अगर आप अपनी संख्या में उसका ऋणात्मक जोड़ देते हैं तो आपको शून्य ही वापस मिलेगा। क्योंकि एक तरीके से देखा जाए तो ये दोनों समान आकार के हैं। यहाँ इन दोनों का परिमाण एक जैसा है, पाँच के बराबर। बस ये वाली संख्या, ये पाँच दाईं ओर बढ़ रहा है और ये पाँच बाईं ओर। तो इसी तरीके से अगर मैं यहाँ पर एक दूसरी संख्या रेखा बना लेती हूँ, मुझे बस दो सेकंड दीजिए। ठीक है, तो यहाँ पर है कहीं मेरा शून्य और मान लेते हैं कि आप बैठे हुए हैं ऋण तीन पे। तो अगर आप ऋण तीन से शुरू करते हैं तो आप पहले ही शून्य से तीन स्थान बाईं ओर हैं। और कोई कहता है आपसे कि मुझे ऋण तीन में ऐसा क्या जोड़ना चाहिए कि मैं वापस से शून्य पे पहुँच जाऊँ, तो जाहिर सी बात है कि अब मुझे तीन स्थान दाईं ओर चलना होगा शून्य पे पहुँचने के लिए। और इसका मतलब है तीन स्थान दाईं ओर का मतलब है कि मुझे धनात्मक दिशा में चलना होगा, यानी कि मुझे ऋण तीन में धन तीन जोड़ना होगा, तभी जाकर मैं कहीं शून्य पे वापस पहुँच पाऊँगी। तो सामान्य रूप से अगर मेरे पास कोई भी संख्या है, मान लेते हैं कि मेरे पास है सत्रह लाख पच्चीस हजार तीन सौ चौदह और मुझसे कहा जाता है कि मुझे इसमें ऐसा क्या जोड़ना चाहिए कि मैं वापस से शून्य पे पहुँच जाऊँ, तो मुझे दरअसल ठीक इस संख्या की उल्टी दिशा में इतना ही चलना होगा। और क्योंकि यहाँ हमारे पास एक धनात्मक संख्या है तो हम बाईं ओर चलेंगे ठीक इस संख्या के बराबर।
यानी कि मुझे इतनी ही संख्या इससे घटानी पड़ेगी। या मैं इसे ऐसे भी कह सकती हूँ कि मुझे इसमें इसका योज्म प्रतिलोम या फिर ऋणात्मक रूप जोड़ना होगा। तो ये इसी चीज के बराबर है अगर मैं इस संख्या में ऋणात्मक सत्रह लाख पच्चीस हजार तीन सौ चौदह जोड़ दूं तो, और ऐसा करने पे मुझे यहाँ पर शून्य मिल जाता है। इसी तरीके से अगर मैं कहती हूँ कि मुझे ऋण सात में मुझे ऋण सात में ऐसा क्या जोड़ना चाहिए कि मुझे शून्य मिले, तो अगर मैं पहले से ऋण सात में हूँ तो मुझे सात कदम दाईं ओर जाना होगा, और सात कदम दाईं ओर जाने का मतलब है कि मुझे इसमें धन सात जोड़ना होगा। तो ऋण सात धन सात ये बराबर हो जाता है शून्य के। तो यहाँ पर हमने जितनी भी सारी बात करी है ये सब आप बस उतनी ही चीज़ों से समझ सकते हैं जो कि आप पहले से जानते हैं। जैसे कि यहाँ पर पाँच धन ऋण पाँच या फिर पाँच धन पाँच का योज्म प्रतिलोम बस एक दूसरा तरीका है पाँच में से पाँच को घटाने को देखने का। तो अगर आपके पास किसी भी चीज़ की पाँच संख्याएं हैं और आप अगर उन पाँचों चीज़ों को हटा दें या किसी और को दे दें तो आपके पास कुछ भी नहीं बचेगा, शून्य बचेगा, और ये तो आप हमेशा से जानते थे।